उत्रपरदेश के अम्रोह जिन्पत के कस्वा सेध नगली में छटई के छात्रा से बार्वी के छात्र द्वारा दुश्कृरम का मामला साम्निया आया है गर्भ वती होने पर छात्रा के परिजनों द्वारा पूरे मामले में आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया गया है बता दे कि अमरोहा जिन्पत के सैधन गली थाना शेतर में 14 वर्षिये छात्रा से एक छात्र कई महां तक दुश्क्रम करता रहा उसके गर्भ धारन का पता चला तो किशोरी को गर्भ पात की दवा खिला दी दवा खाने के बाद छात्रा की हालत बिगड़ गए और रक्त रिसाव होने लगा चात्रा को सी एस सी लाया गया जहां से प्रात्मिक उप्चार के बाद जीला अस्पताल उसे रेफर कर दिया गया मामले में पुलिस ने आरोपी युवक और उसकी मा के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज की है आरोपी की गिरफतारी को लेकर पुलिस दबिश की बात कह रही है दोनों एक गांव के रहने वाले हैं और इन दोनों के बीच काफी पहले से यह सब चल रहा था लेकिन अब मामले से परदा उठा तो आरोपी किशोर के खिलाफ कार्यवाही के लिए मुकदमा दर्ज करवा दिया गया है अम्रोहा से समधाता मोहमद आसीव की रिपोर्ट आसी ही लिटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद